ये तो आप जानते हैं कि चीन अपने निवेश के जरीए भारत की नीव को खोकला करना चाता है तब ही वो भारत के हर उस प्रोजेक्ट में प्रवेश करने की फिराक में रहता है जो भारत को मजबूती देता हो और ऐसा ही कुछ हाल के सालों में चीन की तरफ से देखने को भी मिला है दरसल चीन भारत में मेटरो प्रजेक्ट हासिल करने की रेस में सबसे आगे रहता है और इसके लिए वो कम से कम बोली लगाने से भी पीछे नहीं रहता है जिससे वो आसानी से टेंडर भी जीत लेता है और अंतता नतीजा ये होता है कि प्रजेक्ट या तो पूरे नहीं होते हैं और अगर होते भी हैं तो कुछ न कुछ तकनिकी गड़बडियों के साथ ऐसा ही कुछ कोलकता मेट्रो प्रजक्ट में देखने को मिला है जहां तीन साल हो चुके हैं और तेरा मेट्रो टेनों का इंतजार हो रहा है और ऐसा ही कुछ बैंगलोर में देखने को मि में CRCC को 1578 करोड़ रुपय का टेंडर दिया जिसमें 216 मेटर कोच बनने थे जबकि CRCC ने समय रहते ये नहीं किया उपर से CRCC को 94% स्वधिशी उपक्रोण का इस्तमाल करते हुए 216 मेटर कोच इसका निर्माण करना था वो भी उससे नहीं हो रहा था और तो अब उसने ये भी का कि CRCC को कॉम्बिनेशन, टेस्टिंग और कमीशन की प्रक्रिया के लिए लोकल पार्टर्नस को खोजने में मुश्किल भी हो रही थी जिसकी वज़े से इस प्रोजेक्ट में देरी हुई है और इसके बाद चीनी कमपनी ने BMRCL के आगे एक नया ओफर रख दिया जिसमें वो सारे 216 मेट्रो कोजिस को चीन में ही बनाने पर जोर दे रही थी पर BMRCL ने इस मांग को सिरे से खारिच कर दिया अब यहां यह समझा जा सकता है कि चीन अपने किये हुए कॉंटर्ट को तोर मरूर के बाइपास करने की फिराक में है पर उसे क्या पता था BMRCL इतनी आसानी से यह होने नहीं देगा दरसला बूलता BMRCL ने चीनी कंपनी के 372 करोड रुपए की बैंक गैरेंटी को इन कैश कराने की धमकी दी है यहां पर चीनी कंपनी ने सबसे कम बोली लगाई थी जिसकी वज़े से उसे यह कॉंटर्ट मिला और अब यह कंपनी हाथ खड़े कर रही है यहां बता दे कि कुल मिलाकर चार कंपनीों ने बैंगलोर मेट्रो के लिए बोली में भाग लिया था जिसमें B.E.M.L. यानि कि भारत अर्थ मूबल लिमिटेड ने 216 मेट्रो कोचिस के निर्माण के लिए 1996 करोड रुपए की बोली लगाई थी जो कि चीनी फर्म की बोली से लगबग 418 करोड रुपए अधिक है जबकि कैनेडा की फर्म बंबडियर दूसरी सबसे कम बोली 1801 करोड रुपए की थी और आखिर में ऐल्स्ट्रॉम इंडिया ने सबसे अधिक 2052 करोड रुपए की बोली लगाई थी यहां आप देख सकते हैं चीन की कमपनी ने कैनेडा की फर्म बंबडियर से 200 करोड रुपए की कम बोली लगाई थी जिससे उसको ये कॉंट्रेट हासिल हुआ आपको याद नहीं है तो हम आपको बता दे की B.E.M.L. वही कमपनी है जिसने C.R.R.C. को हराते हुए मुंबे मैट्रो कॉरिडोर के लिए 3,015 करोड रुपए का ओर्डर हासिल किया था वैसे भारत अर्ज मुवर लिमिटेट की बात करें तो ये आज से नहीं बलकि सुतंता के समय से ये रेल कोच का निर्वान करने वाली सबसे पहली संस्ता है बाकी अनेक बड़ी संस्ता है इसके बाद आई है ये देश में चल रही सभी मैट्रो की लगबग आदी हिस्सेदार है और अपने बल पर उनका सोदेशी करन कर रही है अब देखना ये है कि आगे क्या होता है क्या चीनी कंपनी मेकिन इडिया के तहद सोदेशी उपकरनों का इस्तमाल करती है या नहीं या आगे चल कर भारत की सोदेशी कंपनियों का इसका मौका मिल सकता है